हेलो स्टूडेंट, आज का हमारा जो टॉपिक है वो है _Bar_Graph। हमने ग्राफ में अभी टू टाइप के ग्राफ पढ़े हैं, एक लाइन ग्राफ पढ़ा है और एक हमने स्कैटर ग्राफ पढ़ा है। तो आज हम पढ़ेंगे _Bar_Graph। सबसे पहले हम डेफिनेशन देखते हैं कि _Bar_Graph की डेफिनेशन क्या होती है। A bar graph is a graphical display of data using bar of different height. तो इसके अंदर जो _Bar_Graph होते हैं वो दो टाइप के होते हैं, एक होता है वर्टिकल, एक होता है हॉरिजॉन्टल। तो हम ज्यादा से ज्यादा हम सिर्फ और सिर्फ वर्टिकल ग्राफ यूज करते हैं। देखते हैं कि _Bar_Graph में क्या-क्या और चीजें इंक्लूड होती हैं। तो देखिए _Bar_Graph में लेंथ और हाइट होता है। दूसरी चीज इसके अंदर हम _Bar_Graph को हॉरिजॉन्टल एंड वर्टिकल दोनों क्रिएट कर सकते हैं, जो हम ऑलरेडी बता चुके हैं। A bar chart describe the comparison between the discrete categories. किसी भी इंफॉर्मेशन को कंपेयर करने के लिए, उनके बीच कंपैरिजन शो करने के लिए _Bar_Graph को क्रिएट किया जाता है। तो देखते हैं हमारे पास एक्स एंड वाई दो लाइन होती है, एक्स एंड वाई, और उसके अंदर क्या होता है, सेक्टर मेंशन होते हैं जिसके अंदर हम वैल्यू क्या मेजर करते हैं या वैल्यू को पुट करते हैं, और इन्हीं के थ्रू हमारे ग्राफ बनते हैं। कौन से? _Bar_Graph, और उनकी कुछ हाइट होती है। तो देखिए हमारे पास एक ग्राफ है। अब the first sequence given the bar from the X axis and the second sequence value of the plotted on Y axis. तो इसके अंदर जो मेन पार्ट होते हैं वो है X axis and Y axis. Example में हम देखिए हमने ग्राफ के लिए क्या किया, इंपोर्ट मैटप्लॉटलिब पाईप्लॉट लिया। ये क्यों? क्योंकि ग्राफ हमें क्रिएट करना है और उसका निकनेम पीपी लिया। हमें क्या लेना है, लिस्ट लेनी है, तो उसके लिए हमने नमपाई यूज किया। देखिए ये हमारे पास वीक एक लिस्ट है, प्राइस हमारी दूसरी लिस्ट है, और हमने क्या किया, पीपी, पीपी क्यू पाईप्लॉट पर डॉट बार फंक्शन को कॉल किया और उसमें एज एक्स एंड वाई हमने क्या लिया, वीक एंड प्राइस लिया और उसको हमने शो कर दिया। तो देखिए ये हमारा _Bar_Graph क्रिएट हो गया जिसमें हमारी क्या है, हाइट जनरेट हुई पड़ी है। अब लेबल, लेबल क्या है, एक इनकी फंक्शन है जो अगर एक्स एंड वाई जो लेबल होते हैं उसको मेंशन करने के एक्स एंड वाई वास्तव में है क्या चीज, तो उसके लिए हमने क्या लिया है, फंक्शन लिया है एक्स लेबल को मेंशन करने के लिए एक्स लेबल एंड वाई को मेंशन करने के लिए। तो देखिए एग्जाम्पल में हमने मैटप्लॉटलिब लिया, आप जानते हैं ग्राफ को क्रिएट करना है, आ, लिस्ट के लिए नमपाई ले लिया, वीक हमारे, हमारे पास एज ए लिस्ट है, प्राइस भी है, और हमने क्या किया, हमने मेंशन कर दिया कि जो हमारा एक्स लेबल है वो वीक है एंड जो वाई लेबल है वो प्राइस, तो नेम डिस्क्राइब हो जाएँगे। और हमने क्या किया, बार पीपी पे _Bar_Graph क्रिएट कर लिया, week and price as a X and Y लिया और इसको शो कर दिया। तो देखिए हमारे पास क्या मेंशन हो गए, ये देखिए प्राइस एंड वीक दोनों चीजें हमारे पास मेंशन हो गई एज ए लेबल। फिर टाइटल, टाइटल क्या होता है, किसी भी ग्राफ को रिप्रेजेंट करना है कि ये टॉपिक है क्या, तो उस टॉपिक के लिए हम ग्राफ के टॉप पे हम उसका नाम लिख देते हैं as a title, title of graph. तो देखिए हम ऐसे एग्जांपल लेते हैं, मैटप्लॉटलिब, नमपाई, ठीक है, हाइट हमने इस बार नई लिस्ट ली है, साथ में नेम भी ले लिए, कुछ नेम दिए हुए हैं। फिर हमने क्या किया, PP dot bar as a name and height हमने एक्स वाई लिया। टाइटल देखिए, टाइटल हमने लिया पीपी पे, क्योंकि ग्राफ पे टाइटल लेते हैं ना, PP dot title as a height of student, X label name ले लिया, वाई लेबल हाइट ले लिया और उनको शो कर दिया ग्राफ को। तो देखिए हमारे पास क्या आ जाता है, ये देखिए ये है हाइट ऑफ स्टूडेंट, ये है टाइटल ग्राफ पे। हमें अगर इसके अंदर लेबल भी लेना हो तो देखिए हम इंपोर्ट करते हैं, हमने मैट प्लॉट लिब लिया dot py plot as PP, फिर हम अगेन इंपोर्ट किया नम पाई एस एन पी, फिर हमने वही लिस्ट ली जो हमने पिछली बार लिया था, वीक, ओके, और फिर हमने क्या लिया, प्राइस, ओके, प्राइस में जो हमने प्रीवियस में लिया था हम वही लेंगे, ओके। अब हमने क्या किया था, जो हमने ये किया था, देखिए हमने पीपी डॉट बार लेकर वीक को एज ए हमने क्या एक्स एंड प्राइस को हमने प्राइस को एज ए वाई लिया था, ठीक है, और फिर हमने इसको शो कर दिया था, ठीक है, पीपी डॉट शो, ये तो आप जानते ही हैं, ठीक है। लेकिन हमने कहा कि हमने हमें इस बार लेबल लेना है, क्यों? क्योंकि हमने जब हमने रन किया था तो देखिए यहाँ पे क्या आया था, ये ग्राफ आया था, ठीक है। हमें ये नहीं मालूम कि जो 0, 5, 10, 15, 20, 25, 1, 2, 3, 4, 5 ये क्या है, हमें पता नहीं है। तो हमें इस पर मेंशन करना है कि ये दोनों क्या चीज़ है। तो हम क्या करेंगे, हमने लिया पीपी, आप चाहो तो आप पहले बार से पहले भी ले सकते हो या बार के बाद भी ले सकते हो। हमने बार के बाद ले लिया। हमने कहा जो पीपी पे एक्स लेबल है, एक्स लेबल है वो है हमारा वीक, ओके, और जो पीपी पे वाई लेबल है वो है हमारा क्या, प्राइस, ठीक है। तो देखिए जैसे ही हम इसको रन करते हैं, रन करने के बाद देखिए ये क्या आ गया, प्राइस, एंड ये हो गया शो वीक। ओके, लेकिन आप चाहते हैं कि ये जो ग्राफ है, ये इस ग्राफ का टॉपिक क्या है, तो हम ऊपर यानी ये जो प्लेस दिख रहा है हम यहाँ पे टाइटल मेंशन कर सकते हैं। किसका? ग्राफ का। हम यहाँ पे क्या करेंगे, पीपी डॉट टाइटल लेंगे, टी I T L E. हमने टाइटल लिया और टाइटल के अंदर हमने यहाँ पे लिख दिया डबल कोट के अंदर गेट प्राइस, मार्केट प्राइस। ओके, और इसको जैसे हमने रन किया तो देखिए क्या मेंशन हो गया यहाँ पे, मार्केट प्राइस। तो आप टाइटल भी मेंशन कर सकते हैं। एक अब एट्रीब्यूट की बारी। अब जो एट्रीब्यूट होता है वो फंक्शन के अंदर जो हम यूज करते हैं उसके अंदर यूज होता है। तो देखिए हमें दो इंपॉर्टेंट फंक्शन, एक कलर और वेट। एट्रीब्यूट होता है जो पिलर होते हैं उनके बाय डिफॉल्ट जो कलर होते हैं उनको अगर हमें नहीं चाहिए, हमें डिफरेंट टाइप के कलर चाहिए, तो हम कलर एट्रीब्यूट का यूज कर सकते हैं। आप चाहो तो एक ही टाइप के कलर अलग-अलग ग्राफ में दे सकते हैं या अलग-अलग पिलर के अंदर। जैसे सपोज की जो कलर है एक ग्राफ के अंदर जो पिलर है उसके सारे पिलरों में एक ही जैसे कलर दे सकते हैं, या आप हर पिलर के अंदर अलग-अलग कलर को मेंशन कर सकते हैं। तो देखिए अगर हम एक ग्राफ के सारे पिलर में एक ही कलर मेंशन करना है तो हम मेंशन कर देंगे data X one and data two X Y and colour equal to colour. तो ये क्या कलर होंगे, तो ये सारे के सारे जो हमारे बार होंगे उसमें एक ही कलर मेंशन हो जाएगा। या ये कर सकते हैं कि आप ग्राफ के अंदर हर एक बार में अलग-अलग कलर मेंशन कर सकते हैं, जितने बार उतने कलर। देखिए हमारे पास हमने इंपोर्ट लिया मैटप्लोटलिब एज ए पीपी, ठीक है, नमपाई ले लिया लिस्ट के लिए, हाइट हमने लिस्ट ले ली, नेम हमने ले ली एज ए लिस्ट, ठीक है। अब हमने देखिए क्या किया, बार लिया, name as X, height as a Y and colour. तो हमने देखिए रेड लिया, ग्रीन के लिए हमने जी ले लिया, ब्लू के बी ले लिया, ब्लैक ले लिया एंड अगेन रेड ले ली। तो देखिए हमारे पास फाइव वैल्यूज है, तो फाइव वैल्यूज के साथ साथ फाइव कलर, और हमने टाइटल ले लिया, हाइट ऑफ स्टूडेंट, फिर नेम ले लिया, हाइट ले ली एंड शो कर दिया। जैसे हमने शो किया तो देखिए हमारे पास हाइट क्या आया, नेम आया, और ये देखिए क्या आया, रेड, ग्रीन, ठीक है। तो ये सारे कलर हमारे मेंशन हो गए किसके थ्रू, इस कलर एट्रीब्यूट के थ्रू, और ये सारे कलर हमारे बार में भी मेंशन हो गए। अब विड्थ, विड्थ का मतलब ये होता है कि जो बार, जो ग्राफ है, _Bar_Graph है, उसके हर एक पिलर का जो साइज है, ठीक है, वो आप डिस्क्राइब कर सकते हैं अपने अकॉर्डिंग। वैसे तो सब इक्वल ही होते हैं, लेकिन हमें अपने अकॉर्डिंग क्या करने हैं, डिस्क्राइब करने हैं। तो देखते हैं तो यहाँ पर जो इसके फीचर्स होते हैं, तो देखिए यहाँ पे हमने क्या किया, पीपी पे बार और data one as x, data Y as a, ठीक है, data two as a Y, width, size one, size two, जितने भी आप बार है, ग्राफ यानी बार में जो पिलर है उन सब पिलरों का साइज डिस्क्राइब कर सकते हैं। तो देखिए हमने मैटप्लॉटलिब लिया एज ए पीपी, ठीक है, फिर हमने नमपाई ले लिया, ओके, फिर हमने हाइट ले लिया एज ए लिस्ट, नेम लिया, फिर हमने ये देखिए क्या क्या बार लिया, name as a X, height as a Y, width देखिए हमने इसका जो साइज है one comma zero point five, zero point nine, zero point two comma one point five, आप अपने अकॉर्डिंग साइज डिस्क्राइब कर सकते हैं, उसकी लिस्ट ले सकते हैं। और हमने टाइटल एज ए हाइट ले लिया, ठीक है, हाइट ऑफ स्टूडेंट, फिर नेम लिया as a X, as a Y height लिया और शो कर दिया। जैसे हमने शो किया तो देखिए हाइट ऑफ स्टूडेंट में ये देखिए साइज ये वन है, पॉइंट फाइव है, देखिए इन सब का साइज हाइट जो बार के जो साइज थी वो डिफरेंट साइज में शो हो गई। ये है विड्थ। आपने देखा कि यहाँ पर हमारे पास देखो सारे के सारे जो बार है उनके कलर बिल्कुल सेम है, लेकिन आप चाहते हैं कि हमें इस बार के जो कलर है अलग-अलग रखने, या तो आप एक ही रख सकते हैं या अलग-अलग। तो देखते हैं हम क्या करेंगे, जो हमारे बार के अंदर जो वीक है और प्राइस है उसके बाद कॉमा करके हम यूज करेंगे कलर। हमने कलर लिया इज इक्वल टू, और इसमें क्या किया हमने एक कलर, जैसे हमने डाल दिया ब्लैक, या आप डाल सकते हैं रेड, हमने रेड ले लिया और रेड करके हम इसको रन करते हैं। तो देखिए यहाँ पर सब में रेड कलर मेंशन हो गया। लेकिन आप चाहते हैं कि मुझे रेड नहीं, मुझे क्या करना है कि अलग-अलग कलर चाहिए सब में। तो हम क्या करेंगे, अलग-अलग कलर के हिसाब से हम एक लिस्ट क्रिएट कर लेंगे और लिस्ट को मेंशन कर देंगे। हम चाहते हैं कि जो हमारा जो ग्राफ है, इस ग्राफ के अंदर जो इतने बार है सबके कलर हमें मेंशन करने हैं अलग कलर में। तो हम ये क्या करेंगे, हाइट के बाद हम यहाँ पे लिखेंगे colour is equal to red. हमने रेड कर दिया। तो जैसे ही हम इसको रन करते हैं देखिए सारे रेड हो गए। लेकिन आप चाहते हैं कि हमें ये क्या हर एक एरिया यानी हर एक बार अलग-अलग कलर में मेंशन करना है, तो हम क्या करते हैं कि हम एक लिस्ट बनाते हैं किस टाइप का, सी टाइप का, सी मीन्स कलर, और इसके लिस्ट के अंदर हम कलर मेंशन कर देते हैं। हमने कहा रेड, ओके, जितनी वैल्यू है, हमने कहा ब्लू, ओके, हम और लेंगे, हम ऑरेंज ले लेंगे, O R ऑरेंज, ओके, फिर हम कहेंगे ग्रीन, जी आर हमने ग्रीन ले लिया। और जो लिस्ट हमारी सी है वो हम अपने बार वाले कॉलम में आएंगे और हाइट के बाद हम इसका attribute C O L O R attribute लिखेंगे और कंटेनर कहाँ है हमारा, सारे कलर कहाँ है, सी में, तो हम इसको सी लिख देंगे। तो हमने जैसे इसको रन किया, देखिए क्या हुआ, सारे कलर आपके सामने शो हो गए। तो आप चाह, चाहे तो एक ही कलर अलग-अलग बार में डाल सकते हैं या अलग-अलग कलर अलग-अलग आप पिलर में मेंशन कर सकते हैं। Multi level bar graph, multi level bar graph का मतलब होता है कि एक ग्राफ के पिलर के ऊपर दूसरा पिलर जनरेट हो जाना। तो graph clustering is to partition a graph such that vertical in the same cluster are more interconnected, यानी एक ग्राफ के ऊपर दूसरा पिलर, यानी एक पिलर के ऊपर दूसरा पिलर जनरेट हो जाता है। तो देखते हैं, हमने एग्जाम्पल लिया मैटप्लॉटलिब, ओके, फिर हमने नमपाई लिया, फिर हमने हाइट की एक लिस्ट ले ली, फिर एज की लिस्ट ले ली, ठीक है, फिर नेम, देखिए नेम की लिस्ट आ गई हमारे पास, तो हमारे पास इस बार दो नहीं, इस बार तीन वैल्यू है। अब देखिए हमने पहले पीपी पे बार, तो हमने सबसे नेम और एज का लिया, क्योंकि नेम क्या है हमारे एज एक्स और एज हमारी एज ए वाई। फिर हम वापस से ग्राफ बनाएंगे, नेम को वापस से मेन पार्ट लेंगे और इस बार हम एज की जगह हाइट लेंगे, X label name, Y label हमने हाइट ले ली, ठीक है, और उसको शो कर दिया। जैसे शो किया तो देखिए हमारे पास क्या शो हो गया इधर, ठीक है, तो ये देखिए हमारे पास हाइट आ गई, ठीक है, ये हमारे पास एज आ गए। देखो ग्राफ के ऊपर ग्राफ, यानी बार ग्राफ के ऊपर बार ग्राफ, ये क्रिएट हो गया। हमने यहाँ पर इंपोर्ट किया मैटप्लॉटलिब dot pyplot as PP और साथ में हमने इंपोर्ट किया numpy as np because list के लिए। फिर हम यहाँ पर इज इक्वल टू नेम, इधर लिखा कुक्कू, फिर हमने दूसरा लिखा शिबू, ओके, फिर हमने यहाँ पे लिखा मार्क्स, और हिंदी के मार्क्स में हमने डाल दिए फाइव, टेन, नाइन, और सेम एज इट इज हमने क्या किया, यहाँ पे कंप्यूटर के मार्क्स ले लिए। कंप्यूटर, कंप्यूटर में यहाँ पे हमने टेन डाल दिया, हमने यहाँ पे फाइव डाल दिया, यहाँ पे हमने फोर डाल दिया, ओके। और हम यहाँ पे क्या करेंगे, पीपी डॉट लिखेंगे बार, ओके, क्या लिखेंगे, पहले नेम, और नेम के बाद हम लिखेंगे हिंदी के मार्क्स, ओके, और सेम एज इट इज वापस से हम यही लिखेंगे, बस यहाँ पे हिंदी की जगह हम कंप्यूटर कर देंगे, ओके, और फिर इधर पीपी डॉट आप जानते हैं क्या लिखेंगे, शो।
और फ़ंक्शन। जैसे ही हम इसको रन करते हैं, देखिए यहाँ पे क्या आ गया, हमारे बार आ गया। अब multi bar graph, multi bar graph का मतलब है कि आप पिलर के बगल में पिलर बनाएँगे। हमने प्रीवियस में पिलर के ऊपर पिलर बनाए थे, लेकिन इस बार पिलर के बगल में हम पिलर बनाएँगे साइड में, ठीक है। तो हमने इस बार मैट प्लॉट लिए और ये ले लिया, नम नमपाई हमने ले लिया लिस्ट के लिए। अब इन्फो, हमने एक लिस्ट ली इन्फो जिसमें गोल्ड सिल्वर ब्राउन टोटल है। दूसरी इन्फो ले ली इंडिया, इंडिया ने 50 गोल्ड 90 सिल्वर इतने ये सब जी जीते हुए। जापान का हमने ले लिया, ठीक है, और यूके का हमने ले लिया, ठीक है। हमारे पास कितने, चार लिस्ट हो गई। अब हमने क्या किया, अरेंज कर दिया। अरेंज क्यों? क्योंकि हमने जो लेंथ ली है किसी इन्फो की, वो कितनी लेंथ है हमारे पास, वन टू थ्री फोर, चार लेंथ है, और वो चार लेंथ को ये अरेंज करेगा। अरेंज कैसे करेगा वो वैल्यू को देखते हैं। वो उसने क्या किया, फोर में कर दिया, तो इसे डिवाइड कर दिया फोर पार्ट में। तो देखिए इन्फो, इन्फो ये रही गोल्ड सिल्वर का वो आ जाएगा एज ए एक्स, इंडिया क्या आ जाएगा एज ए वाई, और इसकी जो विड्थ है किसकी, इंडिया की, वो 0.15 होगी, ठीक है। अब देखिए x plus zero, x plus zero point fifteen, तो ये क्या मेंशन करता है कि जो हमारी अरेंज किया हुई वैल्यू x में आई है तो उसमें 0.15 ऐड हो जाएगा, और उसके बाद क्या आएगा, जापान, और जापान की विड्थ 0.15 दे दी है। अब देखिए क्या है, जो x में जो वैल्यू ऐड है यानी अरेंज में, उसमें 0.30 आ जाएगा, क्योंकि 0.115 और 0.15, 0.15 एंड 0.15 इन दोनों को मिला जाए तो 0.30 होता है। तो अब जो वैल्यू आएगी वो 0.30 और x की जो अरेंज वैल्यू उसके ऐड होने के बाद आएगी, और उसका बाद कौन है लिस्ट, यूके, और यूके की जो विड्थ है वो भी 0.15 होगी। तो देखिए टोटल अगर हमने किया तो इस पर शो कर दिया, तो शो करने के बाद क्या होगा, ये ग्राफ बन जाएगा। तो देखिए इसने क्या किया, अरेंज, अरेंज है इसको फोर पार्ट में डिवाइड कर दिया, फोर पार्ट में डिवाइड हो गया अरेंज, ओके, ये आप जानते ही हैं, ठीक है। और हर एक पार्ट देखिए क्या होता है, हर एक पार्ट ऐड हो गया। तो अरेंज ने क्या किया, लेन निकाल कर एक्स में डाल दिया, तो वन टू थ्री फोर, क्योंकि हमारे पास गोल्ड सिल्वर ब्रॉन्ज और टोटल है। और इसके बाद क्या हुआ, 0.115, ये देखिए साइज, ठीक है, ये जो साइज है ना 0.15 है, 0.15 है। 0.15 के बाद क्या हुआ, जो एक्स में वैल्यू थी वो सब ऐड हो जाएगी, 0.15, इसमें भी 0.15, 0.15, 0.15। फिर नेक्स्ट जो आएगा वो भी 13, यानी 0.15 के बाद यहाँ पे 13 है, ये 15 और 15 कितना 13 हो गया ना, 13 13 13 13। फिर अगेन 0.15, तो ये आ जाएगा, ऐड होता रहेगा लास्ट में। तो इसे कहते हैं मल्टी बार। हमने यहाँ पर इंपोर्ट किया matplotlib dot pyplot as pp, और साथ में हमने इंपोर्ट किया numpy I S N P because list के लिए। फिर हम यहाँ पर हमने इधर लिखा इज इक्वल टू नेम, इधर लिखा कुक्कू, फिर हमने दूसरा लिखा शिबू, ओके, फिर हमने यहाँ पे लिखा पूजा। तीन वैल्यू ले ली। अब इनके अकॉर्डिंग हमने कुछ मार्क्स दिए। हिंदी में, हिंदी में हमने कह दिया कि टेन में से हमने मार्क्स दिए, एक में एट है, ठीक है, दूसरे के टेन है, ओके, इनके फाइव है, और same as it is English ले लिए, इंग्लिश के मार्क्स, ओके, इंग्लिश के मार्क्स हमने डाल दिए ten, five, nine, okay, as it is हमने एक और ले लिया कंप्यूटर, कंप्यूटर, कंप्यूटर में भी हमने डाल दिया five marks, okay, ten marks and two marks. तो हमारे पास देखिए कितनी लिस्ट हो गई, हमारे पास फोर लिस्ट है। मल्टीपल ग्राफ बनाने के लिए हम क्या करेंगे कि हम एक कंटेनर लेंगे एक्स, ओके, और नमपाई, नमपाई क्यों? क्योंकि हमें अरेंज करना है, A R A N G E arrange करना है। और यहाँ पर हम एक फंक्शन लेते हैं लेन, और लेन फंक्शन के अंदर हम डालेंगे क्या, नेम। नेम फंक्शन के में कितनी लेंथ है, यानी उसके अंदर कितने एलिमेंट है, ये फाइंड आउट करके वो अरेंज को दे देगा। और ये अरेंज फंक्शन क्या करेगा, ग्राफ को अरेंज कर देगा कि उस ग्राफ में कितने ग्राफ या बार क्रिएट होंगे। तो हमने यहाँ पे पहला बार क्रिएट किया, पीपी डॉट हमने लिखा बार, और इस बार में हमने क्या मेंशन किया, नेम, क्योंकि हमें नेम एज ए एक्स लेना है, ओके। और इसमें हमने डाल दिया हिंदी के मार्क्स, ओके, पहले हिंदी के मार्क्स हो गए। फिर हम चाहते हैं कि हिंदी के मार्क्स की जो विड्थ है, ओके, वो पॉइंट वन फाइव हो, यानी उसकी थिकनेस। साथ में हमने एक और ले लिया, इसमें भी हमने क्या किया, नेम को हटा दिया, और हम यहाँ पे कहते हैं कि जो हमारा एक्स है, ओके, जो हमने जो अरेंज किया है वो क्या होगा, उसमें जो हमने ज़ीरो पॉइंट वन फाइव लिया है, जो थिकनेस ली है, वो ऐड हो जाएगी। और यहाँ पे हमने ले लिया इंग्लिश, और यहाँ पे हमने विड्थ क्या कर दी, वही सेम ज़ीरो पॉइंट वन फाइव ले लिया, इसकी भी विड्थ, इंग्लिश की भी, ठीक है। फिर सेम एज इट इज हमने यहाँ पे अगेन जो हमारा एक्स आया है जिसने अरेंज किया है तो वो उसकी जो थिकनेस है हमने कितनी कर दी, 0.30, क्योंकि हमारे बीच में गैप है ना हर एक सब्जेक्ट के बीच में, इसीलिए। और इस यहाँ पे सब्जेक्ट हम लिख देंगे कंप्यूटर। ओके, तो हमने देखिए एक ही बार पर हमने बहुत सारे ग्राफ क्रिएट कर लिए। जैसे ही हम इसको रन करते हैं हमारा ग्राफ क्रिएट हो गया। नेक्स्ट है horizontal bar graph. Horizontal bar graph में क्या होता है कि जो भी ग्राफ होता है उसको एज ए हॉरिजॉन्टली शो किया जाता है। Means to create a horizontal bar chart we need to use bar H. Bar H means bar horizontal function. तो देखते हैं कि हम एग्जांपल में हमारे पास वही की वही लिस्ट है जो हम अभी प्रीवियस में यूज किया मैटप्लॉटलिब ग्राफ बनाने के लिए, नमपाई लिस्ट के लिए। लिस्ट हमारे पास क्या है, हाइट एंड वेट। देखिए हाइट है और नेम है, हाइट एंड नेम। अब इसके अंदर हमने क्या किया, पीपी डॉट बार एच लिखा। हम जबकि बार लिखते हैं name as a X, height as a Y, और एक्स लेबल वाई लेबल दोनों हमने ले लिया। और जैसे हम शो करते हैं तो देखिए आपके सामने क्या मेंशन हो जाता है। पहले वो वर्टिकल बार होते थे, लेकिन इस बार क्या है, हॉरिजॉन्टल बार। हम यहाँ पर इंपोर्ट करेंगे matplotlib dot pyplot pyplot as pp, और हम यहाँ पर हमने हाइट में लिया, हमने लिया 4 फीट, 5 फीट, 6 फीट, 5.2 फीट। हमने चार वैल्यू ले ली और साथ में हमने एक दूसरी लिस्ट ली जिसके अंदर हमने मेंशन कर दिया नेम। हमने यहाँ पे लिखा शिबू कोमा डबल कोट में कुक्कू, फिर हमने यहाँ पे लिखा नेहा, ओके, फिर इधर लिखा राजू। फिर हम ग्राफ पे डिजाइन करते हैं _Bar_Graph, और हमने यहाँ पे लिया name as a X and height as a Y, okay, और हमने यहाँ पे लेबल भी ले लिया, डॉट एक्स लेबल हमने लिया, ओके, और एक्स लेबल में हमने क्या मेंशन किया, नेम, फिर साथ में हमने क्या लिया, वाई लेबल ले लिया, और वाई लेबल में हमने क्या मेंशन किया, हाइट, ओके, और हमने पीपी को शो कर दिया। जब हम शो करते हैं तो देखिए हमारा _Bar_Graph क्रिएट होता है, लेकिन हमें इसको हॉरिजॉन्टल करना है तो हम सिर्फ बार में, ये जो बार दिख रहा है इस बार में हम यहाँ पर सिर्फ और सिर्फ एच लगाएंगे जो मेंशन करता है हॉरिजॉन्टल को। और हमने जैसे इसको रन किया देखिए किसमें कन्वर्ट हो जाता है, हॉरिजॉन्टल ग्राफ में।
They say you're only young once, young once, but we live for it, we die for it, we live for forever. They say you're only young once, young once, but we live for it, we live for it, we live for it.